अगर आप इसे लोन पर लेते हैं तो आपको कितनी डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी तो आए हम जाल ले इस बात पर लाइक गिरू कर दीजिए स्वागत है आपका अपने वाले चैनल में सब्सक्राइब करने के बाद घंटा बजा है हमें भारी मतों से विजय बना है इसमें आपको मिलता है 110 CC की इंजन अगर हम पावर की बात करें इसमें आपको मिलती है 7.49 BHP की पावर 7,000 RPM है टॉर्क आपको मिलता है 8.50 Nm का 4,500 RPM है इसमें आपको मिलता है सिंगल नम्पर अप सिलेंडर चार इसमें आपको येर्न मिल जाता है, seat height आपको मिलती है 750 mm की, इसमें आपको मिलता है 175 mm के ground की लेरेंस और इसकी weight है करीबर 990 kg इसमें आपको मिलता है 7.2 लिटर का fuel tank capacity और इसकी top speed है 90 km पर हार, अगर हम इसकी एक सोरूम की price की बात करें तो company का है नहीं इसके आपको एक सोरूम प्राइज पड़ेगी 47 रुपर लेकिन हम इसके बारे में डीटेल ने बात करेंगे पूरी, अगर हम प्रॉस की बात करें आ आपको नहीं मिलता है डिश ब्रेक का option सामने की तरफ दोस्तों अब में बात करेंगे इसके प्राइज के बारे में साथी देखेंगे इसके finance procedure जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं यहां पर आपको दिख रही है टोटल अमांट प्रिंसिपल पर इंट्रेस के साथ 64,000 रु इसे लेते हैं इंस्टाल्मेंट आपको हर महीने पेक करने पड़ेंगे उन्नीस औनीस रुप है दोस्तों आसा कोट आप समझ के होंगे कि इसके finance procedure पूरी क्या है क्या इसमें आपको positive point मिल रही है और बाइक लाइक और सब्सक्राइब जरू बंगता है इस वीडियो को सेल क आपना तो सब्सक्राइब जरू करेशी जनकारी वाजी वीडियोस पाने के लिए थैंक्स पर बहुंचिंग स्टेव टून विट आस